स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube channel combine first 435 पे। वीरे, आज का हमारा ब्लॉग कटर चौक होने के ऊपर है कि कटर चौक होने से कैसे हटाएं। कई वीर, कई मेरे वीर, कई किसान भाई, कई स्टाफ कटर चौक होने से बहुत परेशान रहते हैं। कटर चौक होता है हमारा, कोई सेटिंग दसो, कोई नुस्खा दसो। तो वीरे कटर चौक होने का सबसे मेन तो मेन कारण हैगा, जैसे जिमें बडाई जिमें कटाई के बीच कहीं पे कटर या इधर या इधर माल कहीं फंस रहा है तो अपना कटर भी चोक होगा और थ्रेसर भी आवाज़ करेगी। जे अपने कटर में इधर ते उधर माल नहीं फंसा या फिर कहीं भी कटर पे माल नहीं रुका है तो समझ लो कि हमारा कटर चोक नहीं हो सकता। अगर कटर में किसी भी पास से माल फंसा तो समझो कि हमारा कटर चोक होगा और थ्रेसर भी घड़म घड़म की आवाज़ करेगी। इसका सब तो मेन कारण हैगा, सब तो पहला कारण हैगा रील। ये रील ऐसी नई लवाई हुई हैगी। रील फर्स्ट कारण हैगा जिमें ये देखो, जिमें रील की ऊंचाई मतलब फिंगर से टैन की ऊंचाई कितनी हैगी। फिंगर से टैन की ऊंचाई मिनिमम कट तो कट एक उंगल विथ रहनी चाहिए टैन और फिंगर के बीच ते। जे ज़्यादा विथ हुई तो ये इधर ते रील माल उधर नहीं धकेलेगी और यहाँ पे माल फंसेगा, फिर इकट्ठा माल होके अंदर जाएगा तो कटर चौक हो जाएगा, या फिर कटर चौक नहीं होगा तो थ्रेसर से घड़म की आवाज़ आएगी। तो रील को अपनी एडजस्टमेंट करना है एक अंगुल पे, एक अंगुल या टैन से रील की ऊंचाई एक अंगुल के बीच होनी चाहिए। एक अंगुल, एक अंगुल से अगर ज़्यादा हुई तो फिर यहाँ पे माल भी रुकेगा और कटर जूट भी छोड़ेगा। ते माल अगर कटर में फंसा है तो फिर कटर भी चोक होगा। तो सब सब तो पहला कारण हैगा रील। फिर दूसरा कारण हैगा जिमें ये देखिए जी, दूसरा कारण हैगा कि ਜਦੋਂ रील ਆਪਾਂ ज़्यादा आगे कर लेंदे हैगे, रील ਅੱਗੇ कर लेंदे हैगे तो रील का जो टैन है पीछे माल नहीं खींच मतलब माल नहीं फेंक पाते फ्रंट ऑगर तक, तुम फ्रंट ऑगर अंदर माल नहीं फेंक पाता, अंदर माल नहीं धकेल पाता। इसलिए अपने को रील की एडजस्टमेंट, रील की एडजस्टमेंट ये हो जा करनी हैगी कि रील की एडजस्टमेंट ये हो जा करनी है कि रील इधर से मतलब ज़मीन ते माल उठा भी ले ते अंदर फ्रंट ऑगर तक, मतलब जिमें सेटिंग ये हो जा करनी है कि मतलब जो अपने टैन हैगे तो फ्रंट ऑगर में, फ्रंट ऑगर से कम से कम एक दो इंच की बिथ होनी चाहिए फ्रंट ऑगर से, और रील के टैनों की मतलब सेटिंग एक से दो इंच की होनी चाहिए। और टैन अपने ये डिवाइडर, ये स्टार, कई भाई मेरे वीर स्टार बोलते हैं, कई मेरे वीर डिवाइडर बोलते हैं, ऐसे तो डिवाइडर ही बोलते हैं। ये जिमें डिवाइडर की सेटिंग ये हो जा कर रहे हैं कि टैन एकदम जमे सीधे होने चाहिए, इस तरह सीधे करके, जमे सीधे करके टैन, जमे सीधे करके टैन, और रील को इस तरह सेट करना है डिवाइडर लगा के कि टैन इधर फ्रंट ऑगर के बल नाल एक दो इंच का गैप रहना चाहिए, या फिर एक दो लग भी जाए। कई टेढ़, कई कई टैन टेढ़ हो जाते हैं, टेढ़ बिंगे हो जाते हैं तो फ्रंट ऑगर नाल लगने लगते हैगे तो मेरे भी डर जाते हैं कि ये नुकसान हो जाएगा वीरे, एक दो टैन नाल कुछ नहीं होता हैगा।
जे अगर कटर चोक होने से हटाना हैगा तो इतना तो करना ही पड़ेगा। तो ये हुई reel की सेटिंग। फिर दूसरा हुआ फिंगर की सेटिंग। मेरे फिंगर की सेटिंग, फिंगर्स कई मेरे वीर बोलते हैं कि कटर चोकने फिंगर का क्या क्या मतलब हुआ। कटर चोकने फिंगर का बहुत मतलब होता है। वीरे जो हो जाए, देखिए ये फिंगर हैगा, कटा हैगा, ये देखो इसमें ज़्यादा ब्लेड प्ले है, ये देखो ऊपर नीचे अगर ज़्यादा प्ले है तो यहाँ माल फंसेगा, माल रुकेगा और reel अंदर माल नहीं धकेल पाएगी टैन। यहाँ माल फंस जाएगा अंदर, इनके बीच बीच फंस जाएगा तो माल यहाँ पे रुकेगा और इकट्ठा माल जाएगा बल में, तो फिर कटर चोक होगा, मतलब या फिर थ्रेसर घड़म की आवाज़ करेगी, थ्रेसर घड़म की आवाज़ करेगी। फिर दूसरी सेटिंग ये हुई कि मतलब कई मेरे वीर ये टैन को ज़्यादा पीछे कर देते हैं कि डिवाइडर नाल इस तरह, अगर ज़्यादा पीछे कर देंगे टैन को तो फिर क्या होता है कि जैसे reel इधर सीधा चली तो फिर उधर से माल मतलब फ्रंट और से माल ले लेके बाहर फेंकने लग जाती है। तो ये टैन एकदम सीधे रखने हैं और इधर बल से दो इंची का गैप रखना है और नीचे एक इंच फिंगर से एक इंची गैप रखना है। फिर जड़ी दूसरी सेटिंग हैगी फ्रंट ऑर्गर की। फ्रंट ऑर्गर की मेन सेटिंग हैगी, कई मेरे वीर फ्रंट ऑर्गर मतलब मतलब फ्रंट ऑर्गर चौक होता है तो ये वाली गड़ारी छोटी पा देंगे हैगे, जिससे फ्रंट ऑर्गर चक्कर बढ़ जाते हैगे। फ्रंट ऑर्गर चक्कर बढ़ाने नाल वीर कुछ वीरे मेरे वीरे कुछ नहीं होता हैगा कि reel के चक्कर उतने ही रहते हैं और फ्रंट ऑर्गर चक्कर बढ़ेगा तो reel दिया फ्रंट ऑर्गर को, फ्रंट ऑर्गर तेज चलता है तो फ्रंट ऑर्गर उठा उठा के माल reel पे फेंकता है, reel सेट देती है ज़मीन पे। तो इससे मेरे वीर और इससे जो होता है चक्कर बढ़ाने के कारण तो रोलर भी, रोलर का भी नुकसान होता है, अपने फ्रंट ऑर्गर का नुकसान होता है। कई कई मेरे वीर को बोलते हैं मेरे ऑर्गर टूट, फ्रंट ऑर्गर टूट गया वीरे, अगर यहाँ से चक्कर बढ़ाओगे तो फ्रंट ऑर्गर टूटना ही है, तो यहाँ से चक्कर ना बढ़ाया करें मेरे वीर। फ्रंट ऑर्गर की जड़ी सेटिंग हैगी, फ्रंट ऑर्गर की सेटिंग ये होजी करनी हैगी कि पीछे से, पीछे ती ये चाहे इंगल नाल, कटर के इंगल नाल, एक मिनट वीरे बड़ा औखा होता हैगा वीडियो बनाने से। ये कटर के इंगल नाल कम से कम मिनिमम एक इंच का गैप होना चाहिए, कटर के एंगल से एक इंच का गैप होना चाहिए बलों में। किसी ने लक्कड़ सेट दी हैगी, कटरा वाला अंदर खड़ा है कोठी के अंदर। ये कटर के चैनल नाल ये वाले एंगल जो पट्टी लगी है ना, ये वाले एंगल, ये वाले एंगल से कम से कम एक इंच का, एक इंच डेढ़ इंच का गैप रहना चाहिए। इधर से भी एक डेढ़ इंच का गैप रहना चाहिए, तो इधर से भी एक डेढ़ इंच का गैप रहना चाहिए। ज़्यादा गैप कर देंगे तो इधर से जो किल्लियाँ हैं ना, किल्लियाँ माल नहीं दे पाएंगी फीडर चैन को, तो फिर यहाँ पे माल रुकेगा और फिर इकट्ठा माल जाएगा अंदर, तो फिर थ्रेसर से घड़म घड़म की आवाज़ आने लग जाएगी। तो ना तो अपने को ज़्यादा reel आगे करनी है, ना ज़्यादा फ्रंट और आगे करना है, ना ज़्यादा पीछे करना है। अगर पीछे ज़्यादा कर दोगे तो reel ज़्यादा पीछे करनी पड़ जाएगी और reel ज़्यादा पीछे करनी पड़ेगी तो आगे से माल नहीं उठाएगा। इसलिए सेंटर में करके, सेंटर में reel को भी करना है, सेंटर में फ्रंट और को भी करना है। अब अब एक ठो नई सेटिंग है जेड़ी आज तक मेरे वीर एक ठो नई सेटिंग है जो जो आज तक कभी भी कभी भी आपने youtube पे नहीं देखी होगी और ना किसी फोरमैन ने ਇਹੋ जी वीडियो पाई होगी। सब तो कैंट तो कैंट सेटिंग जेड़ी कटर चोक होने का सब तो बद तो बद कारण हैगा। ये सेटिंग आप अपने फ्रंट ऑर्गन में कर लेते हो तो समझ लो आपका फ्रंट ऑर्गन कब कदे भी चोक नहीं होता है सीजन के सीजन के बीच कदे भी चोक नहीं हो सकता है। इंजन दब जाएगा तो दब जाएगा, आरपीएम डाउन कर देगा तो कर देगा, बट कभी कटर नहीं चोक होगा। और इसका सबसे मेन सेटिंग ये है कि कई मेरे वीर फ्रंट आर्गर को ज़्यादा उठा देते हैं तो यहाँ पे माल, कई मेरे वीर इस फ्रंट आर्गर को ज़्यादा उठा देते हैं तो यहाँ पे माल रुकता है नीचे और फिर इकट्ठा करके जाता है अंदर, तो घड़म घड़म की आवाज़ आती है। तो अपने को फ्रंट आवर के बल के नीचे एक उंगल का गैप रहना चाहिए, एक उंगल की पिथ रहनी चाहिए, इधर भी तो उधर भी। और कई मेरे वीर की कर देंगे कि किल फ्रंट आवर ज़्यादा उठा देंगे और प्रॉन्ग किल्ली ज़्यादा बाहर निकाल देंगे। मेरे वीर प्रॉन्ग किल्ली ज़्यादा बाहर निकालने से कुछ नहीं होता हैगा। प्रॉन्ग किल्ली उतना ही निकालो जितना इसमें है। अगर इसमें एक उंगल की बिथ रह रही है बलों के नीचे तो इसमें आधे उंगल की, इसमें आधे उंगल की बिथ रहनी चाहिए नीचे फर्श पे। और ज़्यादा निकाल दोगे तो उधर से किल्लियाँ अंदर चली जाएंगी। अगर बहुत कम निकालोगे, अगर कम निकालोगे किल्लियाँ तो इधर से किल्लियाँ बढ़, इधर से किल्लियाँ बढ़ जाएंगी और फीडर चैन को माल नहीं देंगी। और जैसे फ्रंट अगर ऐसे ऐसे चलता है तो उधर से माल उठा उठा के फ्रंट और पीछे फेंके, reel पे फेंके और reel उठा के नीचे फेंकेगी। इसलिए अपने को यहाँ पास जब फ्रंट ऑगर पहुँचे यहाँ पास नीचे तो किल्लियाँ एकदम बराबर रहनी चाहिए, बुश के नाल एकदम बराबर रहनी चाहिए। अब आती है मेन सेटिंग। इस सेटिंग के बारे में ना तो आप आज तक किसी ने आपको दसा होगा और ना ही ना ही सोचा होगा कैसा भी हो सकता है फ्रंट अगर चौक होने के कारण। वो सेटिंग वीरे ये है, ये देखो बल, ये बल चिकने हो जाते, तीखे हो जाते हैं, तो इनमें बड़ा सा ग्राइंडर मरवा लो, इसे तीखे ना हो या स्लिप ना करे माल के नाल, मतलब स्लिप करने लग जाएगा तो माल के साथ तो वहीं वहीं स्लिप करेगा और कटर चौक होगा। एक तो ये हो गई। और दूसरी मेन सेटिंग ये है कि कई बार कटर बाल में पत्थर फंस जाता है, लक्कड़ फंस जाती है, तो कटर बाल के ये बल बिंगे हो जाते हैं। जिसमें ये देखो ये होजा बिंगा हो जाता है, जैसे मेरा बिंगा हुआ ये वाला, ठीक है, वो बीच वाला हुआ हैगा, और उधर के एक दो बल बिंगे हुए हैं। तो ये रोलर फ्रंट अगर ऐसे घूमता है, ऐसे ऐसे घूमता है, तो इसको माल को अंदर साइड को धकेलना होता है, अंदर साइड को। तो ये ज़्यादा इधर साइड बिंगा हो जाता है तो माल को अंदर नहीं धकेल पाता। तो आपको हथौड़ी लेके इसको थोड़ा इधर साइड अंदर साइड ठोक देना है, मतलब इधर से हथौड़ी के साथ सट मारनी है कि इधर से अंदर साइड ठोक देना है। जे अंदर साइड ठुक गया तो बल एकदम सेंटर में आ जाना हैगा और ये माल लेके छेती छेती अंदर लेके जाएगा। छेती अंदर लेके जाएगा तो आपको कटर वाल ਥੱਲੇ माल नहीं रुकेगा और कटर वाला आपका चोक नहीं होगा। सबसे मेन सेटिंग ये। इधर से भी ये हो जा करना हैगा, इधर तो ये वाला साडा विंगा हैगा, ये वाले ऊपर से देखो, ऊपर से विंगा है तो ऊपर से मड़ा मड़ा से इसको इधर साइड ठोक देना है। इधर साइड ठोक दोगे तो ये माल को अंदर लेके जाने लग जाएगा। इस तरह खींचेगा माल को, इस तरह, ना कि इस तरह ले जाएगा। इस तरह ले जाएगा तो जल्दी किल्ली के पास पहुँचेगा, किल्ली अंदर पहुँचा देंगी, फीडर को दे देंगी माल। सबसे मेन सेटिंग ये है। और कई मेरे वीर बोलते हैं कि मेरा मतलब फ्रंट और माल ऊपर से reel के ऊपर सेटता है, तो ये इसका सबसे बड़ा कारण जिसमें कई बार होता है कि बुखार के नाल जुकाम हो जाता है। इसका मेन सिस्टम ये है कि बुखार के नाल जुकाम इसको भी पकड़ लिया है। इसका मेन सिस्टम ये है, ये देखो अगर यहाँ पे किल्ली जैसे है, हमारी साडी किल्ली हैगी, उरा आके एक जमा इसके बुश के बराबर हो जाती है, तो आपको किल्ली इतना ही बाहर, इतना ही अंदर उधर आगे निकालना है कि किल्ली एकदम बराबर यहाँ रहे। अगर किल्ली यहाँ से बड़ी रहेगी तो ये ऐसे जब घूमेगा तो यहाँ से माल लेके उधर चला जाएगा। और दूसरा कारण ये कई मेरे वीर फीडर नहीं पाते हैं कई बार चैन, तो फीडर चैन को ज़्यादा टाइट कर देते हैं तो फीडर चैन अंदर जाती है। तो फीडर चैन अंदर आने के कारण ये होता है कि फ्रंट ऑर्गर से और फीडर चैन की दूरी बढ़ जाती है। जब दूरी बढ़ जाएगी तो फ्रंट ऑर्गर माल नहीं दे पाएगा अच्छे से, फीडर चैन को माल नहीं खींच पाएगा फीडर चैन। तो यहीं यहीं पे माल इकट्ठा होगा फ्रंट ऑर्गर पे, यहाँ पे माल इकट्ठा होगा और एक बार माल इकट्ठा होने के बाद अंदर जाएगा तो घड़म की आवाज़ आएगी और ठेसर भी चोक हो जाती है। कई बार कई बार ठेसर चोक हो जाती है, कई बार किल्ली बेंगी हो जाती है। इसलिए फीडर चैन को फीडर चैन से और रोलर की कम से कम कम से कम बिथ चार चार अंगुल की होनी चाहिए, चार से पाँच अंगुल की गैप होनी चाहिए फीडर चैन से। और फ्रंट ऑर्गर के बल या किल्ली नाल नाप लोगे तो चार से पाँच इंच का गैप होना चाहिए, ज़्यादा गैप नहीं रखना। ज़्यादा गैप रखोगे मतलब फीडर चैन अपने कितना आगे करना है, कटर में ना लगे फीडर चैन, मतलब कटर में नहीं लगना चाहिए और फुल आगे कर देनी है। जितना आगे करके रखोगे उतना ज़्यादा खिंचाई मशीन की बढ़ जाएगी। अगर मशीन खिंचाई बढ़ेगी और मशीन की खिंचाई बढ़ेगी तो काम ज़्यादा निकलेगा, काम ज़्यादा निकलेगा तो फिर आदमी काम काम कमाई ज़्यादा होगी। अगर जिसमें कई वीर परेशान रहते हैं, कटर चोक होता है, कटर चोक होता है, मेरे कटर साथ साथ मतलब सभी का चोक होता है, बट सेटिंग होती है, सेटिंग कर लो कटर की। अब इस तरह की सेटिंग अगर कर लो या तो कटर आपको कभी भी कभी भी चोक नहीं हो सकता सीजन के बीच, ये मेरी फुल गारंटी है। छोटे छोटे भरा दी Shera singh दी फुल गारंटी, कभी कभी भी थोड़ा कटर चोक नहीं होगा। और कभी भी मशीन मशीन से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम आती है तो साडा youtube channel combine first 435 के नाम पे है। आप आप हमको इसमें कमेंट पे भी राब्ता कर सकते हैं। और हमारा नंबर 9303536577 है। इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर लो। आपको जो सेटिंग होगी, जो जिस भी मामले में मशीन की किसी भी कोई भी सेटिंग हो, आप इस इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। हम आपको ज़रूर बताएं, हम आपको ज़रूर बताने की कोशिश करेंगे। हमारा नंबर है 9303536577। इस पे आप हमको व्हाट्सएप पे भी राब्ता कर सकते हैं। इस वीडियो को ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करो। धन्यवाद वीरे।